C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा चार की Hindi की पाठ्य पुस्तक RIMJHIM भाग चार का बारहवां पाठ, पृष्ठ संख्या सत्तानवे से एक सौ पाँच तक, पृष्ठ सत्तानवे।
पाठ बारह। Sunita ki pahiya kursi।
Sunita सुबह सात बजे सोकर उठी। कुछ देर तो वह अपने बिस्तर पर ही बैठी रही। वह सोच रही थी कि आज उसे क्या-क्या काम करने हैं। उसे याद आया कि आज तो बाजार जाना है। सोचते ही उसकी आँखों में चमक आ गई। सुनीता आज पहली बार अकेले बाजार जाने वाली थी। उसने अपनी टांगों को हाथ से पकड़कर खींचा और उन्हें पलंग से नीचे की ओर लटकाया। फिर पलंग का सहारा लेती हुई अपनी pahiya kursi तक बढ़ी। सुनीता चलने फिरने के लिए pahiya kursi की मदद लेती है। आज वह सभी काम फुर्ती से निपटाना चाहती थी। हालाँकि कपड़े बदलना, जूते पहनना आदि उसके लिए कठिन काम है, पर अपने रोजाना के काम करने के लिए उसने स्वयं ही कई तरीके ढूंढ निकाले हैं। आठ बजे तक सुनीता नहा धोकर तैयार हो गई।
पृष्ठ अट्ठानवे।
मां ने मेज पर नाश्ता लगा दिया था।
माँ, अचार की बोतल पकड़ाना।
सुनीता ने कहा।
अलमारी में रखी है, ले लो।
मां ने रसोई घर से जवाब दिया। सुनीता खुद जाकर अचार ले आई। नाश्ता करते करते उसने पूछा।
माँ, बाजार से क्या-क्या लाना है?
एक किलो चीनी लानी है, पर क्या तुम अकेले संभाल लोगी?
पक्का।
सुनीता ने मुस्कुराते हुए कहा। सुनीता ने मां से झोला और रुपए लिए अपनी pahiya kursi पर बैठकर वह बाजार की ओर चल दी। सुनीता को सड़क की जिंदगी देखने में मजा आता है। क्योंकि आज छुट्टी है, इसलिए हर जगह बच्चे खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। सुनीता थोड़ी देर रुककर उन्हें रस्सी कूदते, गेंद खेलते देखती रही। वह थोड़ी उदास हो गई। वह भी उन बच्चों के साथ खेलना चाहती थी। खेल के मैदान में उसे एक लड़की दिखी।
जिसकी माँ उसे वापस लेने के लिए आई थी। दोनों एक दूसरे को टुकुर टुकुर देखने लगे।
पृष्ठ निन्यानवे।
फिर सुनीता को एक लड़का दिखा। उस बच्चे को बहुत सारे बच्चे छोटू छोटू बुलाकर चिढ़ा रहे थे। उस लड़के का कद बाकी बच्चों से बहुत छोटा था। सुनीता को यह सब बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। रास्ते में कई लोग सुनीता को देखकर मुस्कुराए, जबकि वह उन्हें जानती तक नहीं थी। पहले तो वह मन ही मन खुश हुई, परंतु फिर सोचने लगी।
ये सब लोग मेरी तरफ़ भला इस तरह क्यों देख रहे हैं?
खेल के मैदान वाली छोटी लड़की सुनीता को दोबारा कपड़ों की दुकान के सामने खड़ी मिली। उसकी माँ कुछ कपड़े देख रही थी।
तुम्हारे पास यह अजीब सी चीज़ क्या है?
उस लड़की ने सुनीता से पूछा।
यह तो बस एक
सुनीता जवाब देने लगी, परंतु उस लड़की की माँ ने गुस्से में आकर लड़की को सुनीता से दूर हटा दिया।
पृष्ठ सौ।
इस तरह का सवाल नहीं पूछना चाहिए फरीदा, अच्छा नहीं लगता।
माँ ने कहा।
मैं दूसरे बच्चों से अलग नहीं हूँ।
सुनीता ने दुखी होकर कहा, उसे फरीदा की माँ का व्यवहार समझ में नहीं आया। अंत में सुनीता बाज़ार पहुँच गई। दुकान में घुसने के लिए उसे सीढ़ियों पर चढ़ना था। उसके लिए यह कर पाना बहुत मुश्किल था। आसपास के सब लोग जल्दी में थे। किसी ने उसकी तरफ़ ध्यान नहीं दिया। अचानक जिस लड़के को छोटू कहकर चढ़ाया जा रहा था, वह उसके सामने आकर खड़ा हो गया।
मैं अमित हूँ।
उसने अपना परिचय दिया।
क्या मैं तुम्हारी कुछ मदद करूँ?
मेरा नाम सुनीता है।
सुनीता ने राहत की सांस ली और मुस्कुराकर बोली,
पीछे के पैडल को पैर से जरा दबाओगे?
हाँ हाँ ज़रूर।
ये कहते हुए अमित ने pahiya kursi को टेढ़ा करके उसके अगले पहियों को पहली सीढ़ी पर रखा। फिर उसने पिछले पहियों को भी ऊपर चढ़ाया। सुनीता ने अमित को धन्यवाद दिया और कहा,
अब मैं दुकान तक खुद पहुँच सकती हूँ।
पृष्ठ एक सौ एक।
दुकान में पहुंचकर सुनीता ने एक किलो चीनी मांगी। दुकानदार उसे देखकर मुस्कुराया।
चीनी की थैली पकड़ने के लिए उसने हाथ आगे बढ़ाया ही था कि दुकानदार ने थैली उसकी गोद में रख दी। सुनीता ने गुस्से से कहा,
मैं भी दूसरों की तरह खुद अपने आप सामान ले सकती हूँ।
उसे दुकानदार का व्यवहार बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। चीनी लेकर सुनीता और अमित बाहर निकले।
लोग मेरे साथ ऐसा व्यवहार करते हैं जैसे कि मैं कोई अजीबो-गरीब लड़की हूँ।
सुनीता ने कहा,
शायद तुम्हारी pahiya kursi के कारण ही वे ऐसा व्यवहार करते हैं।
अमित ने कहा,
पर इस कुर्सी में भला ऐसी क्या खास बात है? मैं तो बचपन से ही इस पर बैठकर इसे चलाती हूँ।
सुनीता ने कहा, अमित ने पूछा,
पर तुम इस पर क्यों बैठती हो?
मैं पैरों से चल ही नहीं सकती। इस pahiya kursi के पहियों को घुमाकर ही मैं चल फिर पाती हूँ। लेकिन फिर भी मैं दूसरे बच्चों से अलग नहीं हूँ। मैं वे सारे काम कर सकती हूँ जो दूसरे बच्चे कर सकते हैं।
सुनीता ने कहा, अमित ने अपना सिर ना में हिलाया और कहा,
मैं भी वे सारे काम कर सकता हूँ जो दूसरे बच्चे कर सकते हैं, पर मैं भी दूसरे बच्चों से अलग हूँ। इसी तरह तुम भी अलग हो।
पृष्ठ 102।
सुनीता ने कहा,
नहीं, हम दोनों दूसरे बच्चों जैसे ही हैं।
अमित ने दोबारा अपना सिर ना में हिलाया और कहा,
देखो, तुम pahiya kursi पर बैठकर चलती हो। मेरा कद बहुत छोटा है। हम दोनों ही बाकी लोगों से कुछ अलग हैं।
सुनीता कुछ सोचने लगी। उसने अपनी pahiya kursi आगे की ओर खिसकाई। अमित भी उसके साथ-साथ चलने लगा। सड़क पार करते समय सुनीता को फरीदा फिर नजर आई। इस बार फरीदा ने कोई सवाल नहीं पूछा। अमित झट से सुनीता की pahiya kursi के पीछे चढ़ गया। फिर दोनों pahiya kursi पर सवार होकर तेजी से सड़क पर आगे बढ़े। फरीदा भी उनके साथ-साथ दौड़ी। इस बार भी लोगों ने उन्हें घूरा, परंतु अब सुनीता को उनकी परवाह नहीं थी।
पृष्ठ 103। अभ्यास कहानी से।
एक, सुनीता को सब लोग गौर से क्यों देख रहे थे?
दो, सुनीता को दुकानदार का व्यवहार क्यों बुरा लगा?
मज़ेदार।
सुनीता को सड़क की ज़िंदगी देखने में मज़ा आता है।
क, तुम्हारे विचार से सुनीता को सड़क देखना अच्छा क्यों लगता होगा?
ख, अपने घर के आसपास की सड़क को ध्यान से देखो और बताओ,
तुम्हें क्या-क्या चीज़ें नज़र आती हैं?
लोग क्या-क्या करते हुए नज़र आते हैं।
मनाही।
फरीदा की माँ ने कहा, इस तरह के सवाल नहीं पूछने चाहिए। फरीदा pahiya kursi के बारे में जानना चाहती थी, पर उसकी माँ ने उसे रोक दिया।
एक, माँ ने फरीदा को क्यों रोक दिया होगा?
दो, क्या फरीदा को pahiya kursi के बारे में नहीं पूछना चाहिए था? तुम्हें क्या लगता है?
तीन, क्या तुम्हें भी कोई काम करने या कोई बात कहने से मना किया जाता है? कौन मना करता है? कब मना करता है?
मैं भी कुछ कर सकती हूँ।
क, यदि सुनीता तुम्हारी पाठशाला में आए तो उसे किन-किन कामों में परेशानी आएगी?
ख, उसे यह परेशानी न हो, इसके लिए अपनी पाठशाला में क्या तुम कुछ बदलाव सुझा सकती हो?
पृष्ठ 104। प्यारी सुनीता।
सुनीता के बारे में पढ़कर तुम्हारे मन में कई सवाल और बातें आ रही होंगी। वे बातें सुनीता को चिट्ठी लिखकर बताओ।
पृष्ठ 105। कहानी से आगे।
सुनीता ने कहा, मैं पैरों से चल ही नहीं सकती।
क, सुनीता अपने पैरों से चल फिर नहीं सकती। तुमने पिछले साल पर्यावरण अध्ययन की किताब आसपास में रवि भैया के बारे में पढ़ा होगा। रवि भैया देख नहीं सकते, फिर भी वे किताबें पढ़ लेते हैं।
एक, वे किस तरह की किताबें पढ़ सकते हैं?
दो, उस तरह की किताबों के बारे में सबसे पहले किसने सोचा?
क, आस-पास में कुछ ऐसे लोगों के बारे में भी बात की गई है जो सुन बोल नहीं सकते हैं।
एक, क्या तुम ऐसे किसी बच्चे को जानते हो जो सुन बोल नहीं सकता?
दो, तुम उसे किस तरह से अपनी बात समझाते हो?
मेरा आविष्कार।
Sunita जैसे कई बच्चे हैं। इनमें से कुछ देख नहीं सकते तो कुछ बोल या सुन नहीं सकते। कुछ बच्चों के हाथों में परेशानी है तो कुछ चल नहीं सकते। तुम ऐसे ही किसी एक बच्चे के बारे में सोचो। यदि तुम्हें कोई शारीरिक परेशानी है तो अपनी चुनौतियों के बारे में भी सोचो। उस चुनौती का सामना करने के लिए तुम क्या आविष्कार करना चाहोगे, उसके बारे में सोचकर बताओ कि
एक, तुम वह कैसे बनाओगे?
दो, उसे बनाने के लिए किन चीजों की जरूरत होगी।
तीन, वह चीज़ क्या-क्या काम कर सकेगी?
चार, उस चीज का चित्र भी बनाओ।
इसी के साथ RIMJHIM भाग चार का बारहवां पाठ यहाँ समाप्त हुआ।